नमस्कार दोस्तों, GillwanEyecare YouTube channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक नया टॉपिक लेकर आया हूँ कि नेचुरल तरीके से आँखों को कैसे स्वस्थ रखें और eyesight को कैसे इम्प्रूव करें। इसमें हमें कुछ बातों का ध्यान रखना होगा, कुछ ऐसी चीज़ें जो हमें नहीं करनी चाहिए। <clears throat> नंबर एक, मोबाइल या टीवी पर बहुत ज़्यादा समय नहीं बिताना है, क्योंकि मोबाइल और टीवी से हमारी आंखों में ड्राइनेस की प्रॉब्लम होती है, जलन होती है, जिससे हमारी आंखों पे बहुत ज़्यादा स्ट्रेस पड़ता है और eyesight वीक होती है। नंबर दो, फास्ट फूड। खाने में फास्ट फूड कम से कम लेना है, क्योंकि फास्ट फूड में कोई न्यूट्रिएंट्स नहीं होते जो हमारी बॉडी को हेल्दी रखे और हमारी आइज़ को स्वस्थ रखे। नंबर तीन, लाइट बंद करके मोबाइल का प्रयोग ना करें और बंद लाइट करने पर मोबाइल का, का हमारी आंखों पे बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है, इसलिए मोबाइल को प्रॉपर लाइट में, रूम की लाइट जलती हुई और कम ब्राइटने ब्राइटनेस में देखें। नंबर चार, बच्चे जिस रूम में पढ़ते हों उस रूम में प्रॉपर लाइट होनी चाहिए। कम लाइट में पढ़ने से आंखों पे स्ट्रेस पड़ता है, जिससे हमारी eyesight वीक होती है। नंबर पाँच, चलती हुई बस या ट्रेन में हमें पढ़ना नहीं चाहिए, क्योंकि अगर हम चलती हुई बस या ट्रेन में पढ़ते हैं तो लेटर जो है मूवमेंट करते हैं, जिससे हमारी आंखों पे बहुत ज़्यादा स्ट्रेस पड़ता है, इसलिए ये गलती कभी भी ना करें। अब हमें क्या करना है, सबसे पहले सुबह उठकर मुंह में पानी भरकर आंखें साफ़ करनी है और दिन में कम से कम तीन चार बार साफ़ पानी से हमें आंखें धोनी है। नंबर दो, सुबह पार्क में या खेतों में घूमने जाएं और नंगे पांव घास पर चलें, जिससे हमारी eyesight improve होती है। नंबर तीन, Diet. Diet में हमें दूध, हरी सब्जियां, गाजर, पपीता, बादाम का सेवन प्रचुर मात्रा में करना चाहिए। इससे हमारी आंखों की रेटिना को ताकत मिलती है, जिससे हमारी eyesight improve होती है। नंबर चार, आंवला हमारी आंखों की रोशनी के लिए बहुत ही लाभदायक है। आंवले का सेवन नियमित करें, लगातार तीन महीने करने के बाद हमारी आंखों में बहुत सुधार होता है। धन्यवाद। आपने इत्मीनान से वीडियो को देखा, बहुत बहुत धन्यवाद।